Hey everyone welcome back to my channel BL Manga Lovers. चलो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्टिंग में ही हमें हमारा युंगी दिखाया जाता है, जहाँ पर हमारा युंगी एयरपोर्ट पे होता है, क्योंकि वो अभी अभी लैंड हुआ रहता है, जहाँ पर हमारा सीओ सिंह उसका काफ़ी ज़्यादा शॉपिंग बैग के साथ वेलकम कर रहा होता है, जिसके सामने युंगी आते ही उसे ग्रीट कर लेता है और उसके सामने झुक जाता है, जिससे हमारा सीओ सिंह कहता है हाउ क्रूल ना, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? और सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर दोनों कार में होते हैं, वहाँ पर हमारा जो युंगी होता है वो सारे प्लान को डिस्कस कर रहा होता है। वो कहता है कि सर आपने जैसा कहा था थ्री पासपोर्ट को सिक्योर करने के लिए मैंने कर लिया है, और जो थ्री पासपोर्ट है अमेरिकन एंड जापानीज़, वो पासपोर्ट यहाँ के हैं तो किसी को शक भी नहीं होगा, कोई इशू नहीं होगा। ये बात सुनते ही हमारा जो सीओ सिंह होता है वो कहता है ठीक है, लेकिन मिस्टर यंग का क्या हुआ, उनका कुछ किया तुमने? ये बात सुनते ही हमारा युंगी कहता है कि बगोटा में जो उन्होंने काम किया था वो कम्प्लीटली बहुत अच्छा किया था, अगर आप सीधे सीधे ही चलते हैं तो कोई भी इशू नहीं होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये बात सुनते ही हमारा सीओ सिंह कहता है ओके, अगर ऐसी बात है तो लूनर न्यू ईयर के दिन का क्या बात है, और उस दिन क्या मैं उस काम को कर सकता हूँ? और जहाँ तक रही सिटी की बात, तो न्यूयॉर्क कैसा रहेगा? तभी युंगी कहता है कि सर जैसा कि आपने प्लान किया था, जो सेवनटीन पीस है वो नेक्स्ट वीक आ जाएंगे। और, और जहाँ तक रही शेयर की बात, आपने कहा था ना शेयर को सेल करने के लिए, मैंने उसे कर तो दिया है, आई I mean mean, मैंने उस शेयर को बेचना शुरू भी कर दिया है, लेकिन हम लोग एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का क्या करेंगे, उन्हें कैसे डिस्ट्रैक्ट करेंगे? ये बात सुनते ही सीओ सिंह कहता है कि तुम इसकी चिंता मत करो, वो जो शेयर है ना वो उसमें काफ़ी ज़्यादा बिजी रहने वाला है, क्योंकि उस शेयर को खरीदने और बेचने में ही उसका टाइम निकल जाएगा। इतना कहने के बाद हमारा सीओ सिंह सोचने लगता है कि मैं जहाँ तक सोच रहा हूँ वो इसमें काफ़ी ज़्यादा बिजी रहने वाला है, क्योंकि वो खरीदते और बेचते ही रहेगा इस शेयर को, और वैसे भी मैं यही तो चाहता हूँ कि वो बिजी रहे। युंगी कहता है कि जो स्टॉक मैंने सेल किए हैं वो अभी भी स्टेबल है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है, तो क्या आप चाहते हैं कि मैं कुछ उसमें इशू क्रिएट करूं? ये बात सुनते ही सीओ सिंह कहता है कि नहीं, मैं ऑलरेडी टीम लीडर को बोल चुका हूं कि वो सिचुएशन पर ध्यान दी और जैसे भी कुछ होता है वो मुझे ज़रूर इन्फॉर्म करेगा। और जहाँ तक रही हम मेरे दूसरे शेयर की बात, कुछ दिनों में उसे भी सेल के लिए लगा दिया जाएगा, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। युंगी कहता है कि शेरन का जो बजट है वो अपने हिसाब से हम लोग तय करेंगे या फिर जो शेरन का मार्केट वैल्यू है उसके हिसाब से चलेगा, क्या आप कुछ बताएंगे? तभी हमारा सीओ सिंह कहता है कि देखो मिस्टर इजावा ने कहा है कि वो बहुत ज़्यादा पैसे देकर दोगुनी कीमत पर इस सायरन स्टॉक को खरीदने वाले हैं, तो मुझे नहीं लगता कि कुछ करने की ज़रूरत है। लेकिन हाँ, अगर सायरन बजट का कुछ भी प्रॉब्लम होता है, आई मीन उसके स्टॉक बढ़ते या फिर घटते हैं कुछ भी, तो तुम अपने हिसाब से हैंडल कर लेना कि उसके बाद तुम्हें कितना बजट डिसाइड करना है, तुम उसके बाद कर सकते हो। Well Yoongi, I think leave it, हमें इसे जाने देना चाहिए। और वैसे भी कुछ ही देर बाद या फिर कुछ ही टाइम में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर वॉन मुझे कॉल कर ही देंगे, क्योंकि मिस्टर इजावा ने कुछ तो ऐसा किया आई I mean mean, कुछ बोरिंग से काम मुझ पर छोड़ दिया जो मुझे डील करना होगा, जैसे कि कुछ मेडिसिन का नाम होता है फ्रेंड्स, आप लोग जानते ही हैं कि कुछ कैजुअल वे में उसको हम लोग क्या कह सकते हैं। यूट्यूब पे मैं उसका नाम नहीं ले सकती क्योंकि यूट्यूब की पॉलिसी के ख़िलाफ़ है, पता नहीं क्या रीज़न है, बट मैं उसका नाम नहीं ले सकती। बट यूजुअली बहुत सारे फिल्मों में दिखाया गया है और इसकी वजह से बहुत लोगों को बहुत हालत ख़राब हो जाती है। तो I hope इतना हिंट काफ़ी होगा आपको समझने के लिए कि सीओ सिंह किस चीज़ की डील कर रहा था। सीओ सिंह कहता है नॉर्मली हम इस चीज़ की डील नहीं करते। तभी मिस्टर इजावा कहते हैं कि मैं जानता हूँ, लेकिन जहाँ तक मुझे पता है कि लास्ट टाइम आपने हम हमारे रिसोर्ट से ये कहा था कि आपको ये सारी चीज़ें चाहिए और वैसे भी ये टू मिलियन वॉन की ही तो बात है। हम्म तो टू मिलियन वॉन आप ऐसे तो नहीं जाने देंगे, है ना? ये बात सुनते सीओ सिंह कहता है वेल हमारे ट्रांजैक्शन की कुछ हिस्ट्री रिकॉर्ड है, तो ठीक है मैं इसे एक्सेप्ट कर लेता हूँ। अब हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हमारा युंगी कहता है सर लेकिन आपको नहीं लगता कि ये सारी चीज़ों का डील करना ये काफ़ी डेंजरस होगा? ये बात सुनते ही हमारा सीओ सिंह कहता है हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन तुम इसकी चिंता मत करो, अगर मैं उसे मना करता ना तो वो अपने किए हुए जितने भी फेवर थे वो सारी चीज़ों को गिना देता। तभी युंगी कहता है लेकिन सर मुझे जहाँ तक पता है कि इको कॉरपोरेशन ऐसी डील कभी भी नहीं करता। ये बात सुनते ही हमारा सीओ सिंह कहता है कि हाँ मुझे भी कोई भरोसा नहीं है, मुझे यकीन नहीं है उनकी बातों पर, लेकिन शायद वो पहली बार कर रहे हैं, उनके लिए भी ये पहली डील होगी, लेकिन देखते हैं कैसे क्या होता है। मैंने उन्हें क्लियर कर दिया कि ये फर्स्ट टाइम है जो मैं ये डील कर रहा हूँ, सेकेंड टाइम कोई भी चांस नहीं होगा। सो देखते हैं कि वो लोग करते क्या हैं। और वैसे भी जब इतनी बड़ी डील चल रही हो तो मैं ये कैसे कह सकता हूँ कि मैं ये चीज़ नहीं कर सकता, वो भी ये सारी बातें युकुजावा कंस्ट्रक्शन से बिल्कुल भी नहीं। मैं मैं अपने आप को मुसीबत में क्यों डालूंगा? ये बात सुनते ही युंगी कहता है कि इसीलिए मैंने आपको मिलियंस टाइम बार कहा है कि आप अपने साथ फाइव एंड सिक्स गार्ड को लेकर जाइए, लेकिन आप मेरी बात सुनते ही नहीं हो। तभी ये बात सुनते सीओ सिंह कहता है किसी कोई भी ज़रूरत नहीं है चीफ एग्जीक्यूटिव युंगी, आपको करने की ज़रूरत नहीं, मैं ठीक हूँ। सीओ सिंह आगे अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए कहता है कि जहाँ तक मैं समझता हूँ इसकी वैल्यू टू बिलियंस वॉन है, तो कम से कम इसका वेट टेन किलोग्राम ही होगा I think, हाँ शायद इतना ही होना चाहिए। तभी युंगी कहता है कि अभी मुझे ध्यान आया जब मैं इस पर सोच रहा हूँ, क्या आपने कुछ खाया है? सीओ सिंह कहता है कि हाँ मैंने प्लेन में ही थोड़ा सा खाया था और कुछ नहीं खाया। ये बात सुनते ही युंगी कहता है कि तो आपको नहीं लगता घर जाने से पहले हमें कुछ खा लेना चाहिए? वैसे आपकी हेल्थ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है तो आपको खा लेना चाहिए ना। ये सुनते ही सीओ सिंह सोच में पड़ जाता है और कहता है कि मैं क्या करना चाहिए मुझे। तभी उसे हमारे यंगजिन की याद आती है और याद आते ही यंगजिन की वो कहता है कि नहीं युंगी, हमें घर चलकर ही खाना खाना चाहिए। अब सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें हमारे सीओ सिंह का घर दिखाया जाता है।
अब सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें लिफ्ट दिखाया जाता है। लिफ्ट का दरवाज़ा खुलता है और हमारा सीओ सिंह एंट्री करता है, तभी उसे किसी का कॉल आता है और वो उस कॉल को रिसीव करता है और कहता है, हेलो, मैं सीओ सिंह बात कर रहा हूँ। तभी सामने से आवाज़ आती है कि हेलो सीओ, मैं बात कर रहा हूँ। ये बात सुनते ही हमारा सीओ सिंह कहते हैं, ओ अच्छा, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर वॉन वॉन बात कर रहे हैं। तभी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कहता है कि हाँ, मैं ही बात कर रहा हूँ। हमारा सीओ सिंह सोचने लगता है कि ये पर्सन ना हमेशा मुझे गलत टाइम पे ही कॉल क्यों करता है। तभी हमारा सीओ सिंह कहता है कि वेल डायरेक्टर, आपने अभी मुझे कॉल क्यों किया, क्या कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है। तभी डायरेक्टर वॉन कहता है कि हाँ प्रेसिडेंट सीओ, एक प्रॉब्लम हो गई है जिसमें मुझे आपकी हेल्प चाहिए, क्या आप हेजू फॉरवर्डिंग को देख सकते हैं? ये बात सुनते ही हमारा सीओ सिंह कहता है कि हेजू, आपके कहने का क्या मतलब है, मैं कुछ समझा नहीं। ये बात सुनते ही डायरेक्टर वॉन कहता है कि डायरेक्टर सीओ, एक लॉजिटिक कंपनी है, वो सेवन ईयर से काम कर रही है, मुझे उसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए। ये बात सुनते ही सीओ सिंह कहता है कि ओके, तो क्या आप मुझे बताएंगे कि मैं आपका सर्वेंट कब से बन गया? जहाँ तक मुझे पता है कि मैं तो आपका सर्वेंट बिल्कुल भी नहीं हूँ, है ना? तो मुझे एक बात क्लियर कर देनी चाहिए कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर आपको जो भी कुछ कहना हो तो ये सारी चीज़ें आप अपने सर्वेंट से कहा कीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं आपकी हेल्प कर रहा हूँ, आप मेरी हेल्प नहीं कर रहे हैं। ये बात सुनते डायरेक्टर वॉन कहता है कि मैं जानता हूँ। तभी सीओ सिंह कहता है ओ अच्छा, तो आप जानते हैं, लेकिन मुझे लगा कि आप इस बारे में जानते ही नहीं होंगे, इसीलिए मैं ये बात आपको क्लियर कर देना चाहता था। ये जो आप काम कह रहे हैं इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम तो है, लेकिन मैं इसे कर दूंगा। लेकिन हाँ, अगर आप ऐसे ही मुझे अपने सबॉर्डिनेट की तरह ट्रीट करते रहें तो मुझे नहीं लगता कि मैं ये कंटिन्यू कर पाऊँगा। जो पर्सन हंड्रेड बिलियन वॉन को ख़त्म कर सकता है और फिर बाद में बैकआउट कर सकता है, तो आपको क्या लगता है कि मैं ये सारी चीज़ें करने की हिम्मत नहीं रखता? ये बात सुनते ही डायरेक्टर वॉन कहता है कि ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी, तुम्हें जैसा ठीक लगे तुम वैसा ही करो, लेकिन मुझे उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए। ये बात सुनते ही हमारा जो सीओ सिंह रहता है वो कहता है ऑल राइट, लेकिन मुझे लगता है कि तुम्हारे पास कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ है। सीओ सिंह आगे कहता है कि इस वीक थाउजेंड जो शेयर है वो एंड नेक्स्ट वीक बाकी के जो थाउजेंड शेयर हैं उनको मैं सेल करने वाला हूँ। और ये तो सरकम सिस्टम पे निर्भर करता है कि कौन चीज़ कैसे कोई परचेस करता है। वो ये सारी बातें कर ही रहा था, तभी हमारा जो यंगसिन होता है वहाँ पर आता है और हमारा सीओ सिंह कहता है कि ठीक है, मैं देख ही लेता हूँ कि मुझे क्या करना है। और वो आगे अपनी बात को कंटिन्यू करने वाला था, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र हमारे यंगजिन पर जाती है वो रुक जाता है, क्योंकि हमारे यंगजिन उसके एकदम ठीक सामने खड़ा था और वो काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड क्यूट लग रहा था। हमारा यंगजिन भी हमारे सीओ सिंह को देख के एकदम शौक रह जाता है, क्योंकि उसे उम्मीद नहीं थी कि सीओ सिंह अचानक से आ जाएगा। सीओ सिंह अपनी बात को आगे कंटिन्यू करता है और कहता है कि ऑल राइट डायरेक्टर, Good lunar new year. So मैं आपको बाद में इसकी इन्फॉर्मेशन देता हूँ और मैं इसमें आपसे बाद में बात करूँगा। और वो फ़ोन रख देता है और वो हमारे यंगजिन को देखने लगता है, जिसके देखते एक नज़र देखने भर से ही हमारा सीओ सिंह स्माइल करने लगता है और वो अपने हाथों को हमारे यंगजिन के चिक्स पर लेके जाता है, जहाँ से हम वाटर ड्रॉप गिर रहे थे। आई I mean mean कि हमारा जो यंगजिन होता है वो अभी अभी शावर लेकर आया होता है और उसके बालों से वाटर ड्रॉप गिर रहे होते हैं, जिससे हमारा सीओ सिंह क्लीन कर रहा होता है एंड वो उसके टावल को लेकर उसके फोरहेड पे और उसके हेयर को अच्छे से क्लीन करने लगता है और वो कहता है कि क्या तुम ठीक हो, और एक जेंटल रब करने लगता है उसे। और इसी सीन के साथ और इसी प्यारे से मोमेंट के साथ हमारे ये सीन और हमारे ये चैप्टर यहीं पर ख़त्म हो जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूला कीजिए यार, बहुत टाइम लगता है इसे बनाने में। एंड वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata and bye bye, see you soon.